Hello dear students, welcome to Mahatmaji Educator. तो भाई साहब कल का मैच तो सबने देखा होगा, रात के 12 बजे 1:30 बजे आपने जग कर कल का मैच तो जरूर देखा होगा। हर एक बंदे ने देखा होगा, हर एक बच्चों ने देखा होगा, हर एक घर में मैच चल रहा होगा कल। धोनी साहब का वो फाइनल, सीएसके का वो फाइनल जिसने फिर से एक बार सीएसके के घर में लाया है IPL ट्रॉफी। तो कल का वो मैच भाई साहब गुजरात टाइटंस और सीएसके के बीच, जिसमें कि सीएसके ने अपना बाजी मार लिया। सीएसके ने टोटल 5 विकेट से जीतकर एक इतिहास रचा कि फिर से 2023 में जो चैंपियन टीम है वो सीएसके है, वो धोनी की टीम है। सर ये टीम से हमें कुछ सीखने वाली बात है, सर इस टीम के प्लेयर से हमें कुछ सीखने वाली बात है। और वो क्या चीजें हैं जो कि हम सीख सकते हैं, वो क्या है जो कि हम अपने Class 12 के इस जर्नी में अप्लाई कर सकते हैं। तो सर Class 12 के इस जर्नी में अप्लाई करने के लिए आप लेटेस्ट जो मैच हुआ है इस मैच से आप सीख सकते हो। ठीक है सर, फिर से धोनी साहब ने इस IPL ट्रॉफी को उठाया है, इस IPL ट्रॉफी तक सीएसके पहुंची है। तो सर जडेजा का वो चौका, जडेजा का वो छक्का, जडेजा ने छक्का मारा, that's why CSK आज इस ट्रॉफी तक पहुंची है। तो भाई साहब आपको भी छक्का मारना होगा। क्यों छक्का मारना है, किस लिए मारना है, ये आगे के 4-5 मिनट के अंदर मैं बता दूंगा। फिलहाल आपको कल का थोड़ा सा मैच का एक समरी बताता हूं। लास्ट ओवर मोहित शर्मा 6 बॉल में चाहिए थे 13 रन। स्टार्टिंग के 4 बॉल में 3 रन आए सिर्फ। अभी चाहिए 2 बॉल में 10 रन। सामने है जडेजा, बॉलिंग कर रहा है मोहित शर्मा। पांचवा बॉल टक छक्का, लास्ट बॉल चौका और मैच सीएसके ने जीत लिया। तो ये था कल का मैच। और अंतिम मौके, अंतिम बॉल पे ये था कि भाई या तो सीएसके जीतेगा या तो गुजरात जीतेगा, बट बाजी किसने मारी? जिसने चौका मारा, जिसने चौका मारा उसने बाजी मारी। तो भाई साहब आपके पास मौका आ गया है चौका मारने का। चौका कैसे मारना है आपको, छक्का कैसे मारना है आपको, इसके लिए हम आपको बताएंगे, आप बस बने रहो। देखो कल के आकाश चोपड़ा के एक मीन्स कमेंट्री से मैंने एक लाइन चुराया है, वह लाइन जो है ना बहुत पसंद आया है और आपके ऊपर बहुत सूट करता है। मान लिया तो हार है, ठान लिया तो जीत है। मान लिया तो हार है। सर हार का मतलब यही नहीं है कि सिर्फ फेल, सर हार का मतलब यह है कि 75%, 70%, सर 70-75% तो सब लाते हैं। आजकल ये फैशन हो गया है, 75-70% सभी को आ जाते हैं, 80% सभी को आ जाते हैं।
सर हार का मतलब सिर्फ यही नहीं है कि फेल, हार का मतलब यह है कि फर्स्ट डिवीजन भी आ गया तो आप हारे ही हो, क्योंकि Bihar Board जितना हल्का, जितना इजी पैटर्न लेकर आई है, इसमें तो भाई हर किसी को, हर किसी को 450 के ऊपर ही सोचना चाहिए, 90% 95% के बारे में ही सोचना चाहिए, लेकिन बच्चे नहीं सोच पाते हैं। बट आप अगर सोच लिए तो आप वहां तक पहुंच सकते हो। अगर आपने ठान लिया तो आप यहां तक 450 तक पहुंच सकते हो, 450 तक पहुंच सकते हो अगर आपने ठान लिया। नहीं ठाना तो सर 70% से लेकर 75 ऐसे ऐसे कुछ भी आ सकता है, ठीक है। तो सर ठान लो, आप ठान लो सर, ठीक है। और ठान कर सिर्फ और सिर्फ आपके पीछे, आपको किसके पीछे भागना है, तो आपको इस ट्रॉफी के पीछे भागना है। ये Bihar Board का ट्रॉफी है, ये स्टेट रैंक का ट्रॉफी है, और यहाँ पे आपका नाम होना चाहिए, इस ट्रॉफी पे आपका नाम होना चाहिए। आपको इसीलिए पढ़ाई करना है, आपको इस ट्रॉफी के लिए पढ़ाई करना है, स्टेट रैंक 1 के लिए पढ़ाई करना है। 2024 में अगर स्टेट रैंक 1 आएगा तो मेरा आएगा भाई, स्टेट रैंक 1 आएगा तो मेरा आएगा। इसको आप ठान लो और इसको अपना लैला बनाओ। सर लैला क्या होती है? जिसके प्यार में हम पागल होते हैं। इसको आप अपना लैला बनाओ और इसके पीछे भागो, ठीक है, भागो इसके पीछे, इसके पीछे भागो, आप एकदम हाथ धोकर पड़ जाओ इसके पीछे। सर हाथ धोकर मतलब यह है कि अगर ये लैला तुमसे चाउमीन का डिमांड कर रही है तो तुम इसको चाउमीन खिलाओ, अगर ये लैला तुम्हें आइसक्रीम का डिमांड कर रही है तो तुम आइसक्रीम खिलाओ, लेकिन हाँ तुम मेरी हो, ये लैला मेरी है, सिर्फ यही सोचो और इसको तुम पाओ। 2024 में ये रिजल्ट तुमको देगा और यही रिजल्ट हमें चाहिए कि ये लैला मेरी ही हो। सर लैला के पीछे पीछे भागते भागते ऐसा भी हो सकता है कि मान के चलते कि ये लैला हम, हमें ना मिले, ये लैला हमें ना मिले, फिर भी गम नहीं, क्योंकि इसकी सहेली तो मिल जाएगी ना। सर लैला के पीछे भागते भागते इसकी सहेली ही पट जाए कहीं। सर इसकी सहेली रैंक 2, रैंक 3, रैंक 10 तक सर पट तो जाएगी ना इसकी सहेली। तो सर अगर हमें ये लैला ना मिली फिर भी गम नहीं, हमें इसकी सहेली मिल जाएगी। तो भागना लैला के पीछे है, मिल तो जाएगी सहेली भी।
ठीक है, तो सर आप इसको अपना सपना बना लो, इसको अपना लैला बना लो या इसको अपना मजबूरी बना लो, कुछ भी बनाओ, लेकिन हमें ये ट्रॉफी चाहिए। जैसे सीएसके ने IPL ट्रॉफी लाया, अब आपकी बारी है कि आपको यह ट्रॉफी लाना है। और इस ट्रॉफी को लाने के लिए, उस सफर को आसान बनाने के लिए हम और हमारे पूरे टीचर्स आपके साथ हैं। हम और हमारे पूरे टीचर्स आपके साथ हैं और आपके लिए हमने संकल्प ले लिया है और संकल्प ले लिया है कि इस सफर को हम आपको आसान बनाएंगे, चाहे आपके डीपीपी हो, चाहे आपके डेली लाइव क्लासेस हो, चाहे आपका होमवर्क हो, चाहे आपका आपके लिए फॉर्मूला सेट बनाने की बात हो, चाहे आपके लिए हैंड रिटन नोट्स बनाने की बात हो, चाहे आपके लिए डेरिवेशन हो, कुछ भी हो, वो सब कुछ हम प्रोवाइड करेंगे। सभी रिसोर्सेज, रिसोर्सेस हम लाएंगे। बस आपको इसके पीछे भागना है, आपको इसके पीछे भागना है। हम आपको पुश करेंगे भाई, हम आपको धक्का देंगे कि भागो और भागो, हम आपको रिसोर्सेस ला ला कर देंगे, बस आपको भागना है, भागना है और इसको पाना है। तो हमने ले लिया है संकल्प, आप भी ले लो संकल्प। संकल्प बैच 3.0 स्टार्ट हो रहा है आपका कब? तो सर 5 जून को हमारा ये संकल्प बैच 3.0 स्टार्ट हो रहा है, 3.0 स्टार्ट हो रहा है Class 12 के इंग्लिश मीडियम बच्चों के लिए। तो आप इस संकल्प के यात्रा में, संकल्प के टीम में जुड़ जाओ और भाई स्टार्ट करो अपना पढ़ाई। इस बैच के साथ आपको क्या मिलेगा सर? सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज इस बैच के साथ आपको मिलेगा नो बैकलॉग। नो बैकलॉग क्यों सर? क्योंकि सर ये हमारा 5 जून को स्टार्ट हो रहा है और ये बैच कितने में मिलेगा? तो सर 4 जून तक ये ऑफर है कि इस बैच को आप सिर्फ और सिर्फ 1800 में ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें आपको हर एक सब्जेक्ट मिल रहा होगा, physics, chemistry, English, Hindi, bio, ठीक है, छह का छह सब्जेक्ट इंग्लिश माध्यम में मिल रही होंगी। उसके बाद ये जो बैच का फी है ये 2500 हो जाएगा, ये भी बहुत मिनिमम है, तो चिंता करने वाली बात नहीं है, बहुत मिनिमम फी के साथ हम लोग संकल्प ले रहे होंगे और टॉप करके दिखाएंगे। आपको छक्का मारना है इस बैच के साथ, आपको छक्का मारना है Mahatmaji Educators के साथ, आपको छक्का मारना है Bihar Board स्टेट रैंक के 1 के साथ, ठीक है। तो आइए मिलकर हम लोग संकल्प लेते हैं, मिलकर हम लोग छक्का मारते हैं, मिलकर हम लोग चौका मारते हैं और इस सफर को आसान बनाते हैं। इस सफर के यादगार बनाते हैं और 2024 हमारा है, हमारा है, हमारा है, इसका नारा लगाते हैं। और आप लोगों को भी कमेंट बॉक्स में 2024 हमारा है, हमारा है करके भर देना है। तो आइए भरते हैं 2024 हमारा है। तो जाइए कमेंट बॉक्स में और इसका नारा लग जाना चाहिए, एकदम भरपूर नारा हर एक बच्चों को उसके बोर्ड एग्जाम की कसम कि भाई 2024 आपका है। ओके, तो मिलते हैं हम लोग क्लासेस में। और ये जो बैच है आपको कहाँ मिलेगी, तो Mahatmaji Educator ऐप पे मिलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, कमेंट बॉक्स में मैंने लिंक पिन कर दिया है, जाकर ज्वाइन कर लो। इस बैच की एक और खासियत है सर, आप इस बैच में हैंड राइज करके डाउट पूछ सकते हो बोलकर, मतलब ऑडियो कॉल पे आप टीचर से इंटरेक्ट कर सकते हो, जो कि Bihar Board के किसी भी एप्लीकेशन में नहीं है Mahatmaji Educator को छोड़ के। तो मिलते हैं हम लोग क्लासेस में, बैच में। और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए कमेंट करो। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। हेल्दी खाइए, हेल्दी रहिए और मजे में पढ़ाई करते रहिए। Very very best of luck for your 2024 examination. Bye bye.